हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे क्या शादी में किया गया खर्च के कारण एक बेटी को पिता की संपत्ति में हिस्सा नहीं मिलेगा। हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट 2005 के अनुसार पिता की संपत्ति में बेटा और बेटी दोनों को बराबर का हिस्सा दिया गया है और इसमें कोई भी शर्त नहीं लगाई गई है। इसीलिए ये एक तरह से पिता की संपत्ति में बेटी का हिस्सा जन्म से है और एब्सोल्यूट है, कोई भी इसे कानूनी तौर पे नहीं ले सकता है। अब रही बात एक्सक्यूजेस की, जैसे कि बेटी का हिस्सा उसके शादी में खर्च कर दिया गया, बेटी ने लव मैरिज किया, बेटी ने माँ बाप की देखभाल नहीं की, आदि आदि। इन बातों को लेकर एक बेटी को उसके हिस्सा से वंचित नहीं किया जा सकता है, क्योंकि कानून ऐसे कोई शर्त नहीं लगा रखी है। इसीलिए ये सारे बहाने हैं और संपत्ति में शेयर नहीं देने के लिए बनाए गए हैं। पर जान लें, ये सबके बेस पर एक भाई अपनी बहन को पिता की संपत्ति में हिस्सा देने से बेदखल नहीं कर सकता है। हम दोहराते हैं कि एक भाई किसी भी तरह का बहाना बनाकर अपनी बहन को उसके हिस्से से बेदखल नहीं कर सकता है, उसे हर हाल में देना ही होगा। इसीलिए आप में से कोई भी कुछ ऐसी परिस्थिति झेल रहे हैं तो आप हमें नीचे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर ईमेल भी कर सकते हैं। Wish you good luck.